बारत्या गोर्खा भुत्पुर्वा चैनिक तता अर्दा सैनिक संगटन येवडा राजनितिक संगटन हो अनि आमी चै आजुग दिनमा गोर्खा जन्मुक्ति मोर्चा बिनाई तामंग जिव औनि अनि थाप जिव को पाड़ी समा संगलक न चाँ मो बारत्या गोर्खा भुत्पुर्वा चैनिक तता अर्दा सैनिक संगटन को कन्वेनर मेरो बायापटी हुनुँँचा करनल पीके सर्मा जो आमरो संगटन को एडवाईजर हुनुँचा अनि मेरो दाइने तरप हुनुँचा एक शोल्दार शोर अप्राई जो आमरो संगटन को सची हुनुँचा आज आमरो दाजलिंग पाड नि समस्त गोर्खा समाज मा भारत्या सेनामा आमरो गोर्खा केटा रुको बर्दिगो बारेमा जुन बात चैनिक पाड़ुचा जली रहेको छो योड़ा खुबए मौत्तो पुर्णा बात बनेको छो अनि एस बिशरेमा भारत्या गोर्खा भुत्पुर्वा सेनिक तथा अर्दा सेनिक संगटेनले किये गर देचों किये किये करेको छों तेसको बारेमा आजुगो दिनमा हामी मीडिया को तरप बड़ा सबसे जन समुदाया मां अमरो गोर्खा जाती भित्र यो संदेश पुगस बनेरा आमिली एँ प्रेस कॉन्फरेंस गरे को हो बात चल देश हो एजूकेशन क्वालिकेशन को बारे घो स्टेण पास ट्रास्टेस यो सब को जड़ा चै किये हो मूल्मुदा कियो यो सब्षको बारे मां भन्नालीकति जरूरी इश हो जो येस जो विशेई है ये लाई भनिंचा dispensation of educational qualification for गोर्खा बोईज for recruitment in the category of soldier GD into the Indian Army. अनि यो जा हमिले भुजनु पर चा यो विशेई सिरिफ soldier general duty soldier GD केटेगेरी को लागे मत्रही हो एसमा अरुकुने technical category tradesman को केपनी इसा छाईना. यो कुरो जो छा 2010 देखी आएको हो 2013 चंगदमा अलिक जटिल बनेओ और 2017 देखी तो एकदमे जटिल बनेरा गोएगो छा. यो समस्या को मेन जड़ चाई जो आमरो गोर्खा केटा अरुलाई यो अरुलाई भारत्य सेना मा भार्न उनुको लागी education quality vacation मा छूट थीयो 2010 बन्दा पहिला तियो छूट चाई समाप्त गरियो. 2010 सम्मा भारत्य सेना मा शोल्जर जीडी क्याटेगीरी मा भर्ना उनुको लागी class 10 pass with 45% in aggregate अनि पर्तेक सब्जेक्ट मा कम से कम 32 marks पायेको उनुको पर्तियो. यू थीयो क्वालिफिकेशन एजुकेशन स्टांडर्ट बर्तन बर्ना उनुको लागी. तरह आमरो गोर्खा जाती को यू आरको लागी चाई 2000 सम्माइस मा छूट थीयो. आमरो केटा आरू चाई class 8 भायो भने वहां आरू qualify ने उनुसक्दा ना, register ने उनुसक्दा इना. अब येसे सिल्सिलामा योडा रक्षय मंद्र जीवुले लेखनु भायो चिटी 21 डिसंबर 2020 मा वाले साइन गरनु भायो चिटी भायरल भायो सोशल मीडियामा जनौरीमा. अनि तेयो चिटी चाई शीरी राजु विश जीवुप को 28 सेक्टेमबर 2020 को चिठी को पत्रेतर भनेरा लेखे गो तियों तेसमां लेखे गो तियों सेक्टेमबर 2020 देखी 31 मार्च 1921 समझाई गोर्खा युआ आरको लागी गोर्खा इको अरको लागी शोल्जर जीटी को लागी क्लास 10 और ट्रेस्मेन को लागी क्लास 8 को आदेश सेक्टेम्बर 2020 में निकाली हो भने रहा। तो तेस में कन्भीजन थे हो। क्लास 10 तो आएले बनी सहने। समास्य दो 45 परसेंट रहा थाडी 3 परसेंट को हो। अनि तेस बारे माा दो 11 जनर्बरी को दिन स्टी राजूभीस्ट हमरो सांकत जीवशंगा बादगरे शं म ocean को सॉआ वाले बन्नुमेंट को अनि मो रक्माशय मंत्रजीवशंगा बादगरे को थे, निकालने या त्यो जो रक्षा मंत्री जीवले चिठी लगनु बगयो तेसको क्लिरिफिकिर्शन लिने कोशिस गर्चु वनेर बननु बगयो एगारा बारा तरिक बेलुगी पनी बारा तरिक ब्यान पनी मो शीरी राजु विश जीवसम बाद गरेगो ते अने बारा तरिक को दिन जो हमिले यो चिठी लेहे को पत्र रक्षा मंत्री लाई तेरा नोमेंबर मा लेहे को पत्र को पत्र लिपी को साथ मा हम्रो करनल पीके सर्मा जीव सांचत जीवसंगा साक्षत दुर्प मा बेट गरनु भयो तिसको बारे मा हम्रो करनल पीके सर्मा दा जन्सभा आयरजीद गरेगा थिए चमपाशरी को मिलन मोड बने जगामा जहां हाम्रो सम्माने नियार संचत्यू चिरी राजुपिस्ट आउन भाख थिए और यू हम्रो गोर्खास को एक्ष्विशन क्वालिफिकेशन जो बट्टेगो लागी इसको बारेमा वाले पहले रक्षामंत्री राजना सिंग जीवलाई लेखन वागो चिठी को एवडा प्रतिलिभी बनाया वरी उमाला गवायरा हम्रो रिक्वायर्मेंट चाई टेन पास हो त्यस्मा कोई कंडिशन जो अग्रिगर कोट कंडिशन चा या सब्जेक्पाइज मास को कंडिशन चा त्यों रामनी समझायो भरवली समझायो अनुमाले आश्वास ने는 वा कि मला यो तार चीज पल्या पड़ा था जा अड़ो अगारी रक्षामंत्री सेंग बात क्टायरा कृटो इसको संचो धन कड़शू मने आश्वासं देन उवायो गटिव तवे ते दिन त्यों कोटा मेले पे गामगुदून आफ्ठार अफ्ठार अपट्छा, चितो गन्ता सिटो पाल्मेन सेशन बेन लागना आटेगेशा तेदी वेला यो गरी वरेगरें यो हुकुम निकालेरा आर्मी हेडक्वाटर्स को जो रिक्रूटिंग डारेक्ट्रेट बड़ा हमेला एक्जुकिटिव ओडरस पायू बने देंगी चाई आउने वाला जो मांस मेना को भर्ती चा तेदी वाला यो संसोजीद क्वालिफिकेशन चाई भयो बद्देगिन आमरो धरेकेटारो भर्ती आमरो जेनले पाटी संगलक्न सहिनिक मोर्चा को अमरो दाजुवर ले अड़ा एस्ताइ प्रेश ब्रिफ गरेरा मांस मेना को भर्ती को लागिचे सिंबल क्लास्टिन वायो भनने हुकुम आयो राजनाथ सिंग जीवले चिठी लेखनु भाग्चा आमरो राजी बिस जीव जुन चिठी को बारे मांचे आमीले कनल पीके सरमा सर अनी मायले राजु बिस्तम टेलीफोन वानी प्रतेक्ष रुपमा चाक्षत रुपमा वांसें बाद गरिशे है गोतियों तेसरीने तेस्ट जेनोरी गो दिन योड़ा टेलीग्राफ मांचे लेखे गोतियों आबोच राजनाचिंग जीव को पत्र को अनुसर अम्रो गोर्खा केटारू गोर्खा केटारू गोर्खा गिवारलाई भारते सिनव मा भर्दी उनुकलाई ते क्लास्टेन सिम्पल विदाउट रेस्टिक्षन अप परसेंटेज अनी ट्रेस्टमेन को लागिजे क्लास एट को सुरिकार गर्णु भायो यो अड़ा निस्की शायेगो चा तरह 26 तारिको दिन महिले जो हमरो रिग्रूटिंग डारेक्टरे धुन चा एजुटेंट जेनरल प्रांच आर्मी हेट्गोर्टर का अन्डर मा तेसको यवड़ा वेबसाइट चा जोईन इंडेन आर्मी वांद दिस्पेंशेशन इन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बने ओरा एडिंग शाये तियो एडिंग माज जाये इस्पेंशेशन वास प्रवाइड़ फोलोई गाटेगरी फ्रम फर्स्ट अप्रिल दुएजार तेरा बेकी थीपास मार्च दुएजार शोला वनेरे लेक्या तो तेसको मतलब जो 2016 सम्मा हम्रो गोर्खाली केटो अरू गोर्खाली जीओ अरलाई डिस्वेंसेशन तियो तियो इक बात चा अंधा सायत जो रक्षयमंत्र जीव ले डिसीजन लिनू भयो आम्रो सांचाची राजुबिष्ट जीव को पाहलमा तियो डिसीजन चाई ताला सम्मा पुएको चाईन अनि जवा सम्मा रिकूर्टिंग डारेक्टेट को जोईन इंडना आर्मी भन्ने वेबसाइट मा इलिजिबिलिक क्राइटेरिया मा यो निर्देशी का आउधाई न गोर्खा यू आरू अनि गोर्खा क्रेटा अरू को जाई एजुकेशन आरिकिफिकेशन मा छूट देरा उलाइक क्लास 10 सिम्पल पास विदाउट क्राइटेरिया 45 परसेंट अर्द 33 परसेंट इनिजिबिलिक कुरो त्यो वेबसाइट मा उलेखी दूदाईना आम्रो केटाहरू मास मा भरती हुनु पाउधाईना एदी उसको मा 45 परसेंट रोख 33 परसेंट इनिजिबिक माँ चाहिना भनी अनि आवो इलेक्षन नोटिफिक्षन निकलीनु आठियो शांशत को बजेट शत्र सुरू हुनु आठियो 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 आम्रो सांशत सीरी राजु विष्जिवले घरेको पहल आम्रो जती बनी संगठन ररूछ जत शाहिनिक मर्च जनल साफर उन्च उन्ब जनल साफर उन्च वन्च देरादुन का तला शिलिवडिका सपपई और अवन आम्रो सर्भीं गोर्खा रेज्मिन का जनल साफरु इन्ब आए इस बारे मा काम गड़दे आया गचाँ यो शारानी यशा इस इस पेशली बिसेश ग आम्रो मीडिया को मार्फत बड़व यो अंतिम घुटकिल अच्छे चाक्टे छिनाई दिनुष औनि यो 2021 को बिदान सबा चुनावर को नोटिवेक्शन निकलीनु भन्दा पईला नहीं श्री राजनाच चिंग जिऊ आम्रो मानेनियर रक्षाम मंत्री लाई भने रहा देली मा भेड़ गरे रहा रिकुटूटरिन डाइरेक्ट्रेट एजी ब्रांच आर्मी हेडकटों को जो इलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को योड़ा निर्दे सीका छो तेस माचे गोर्खा गोर्खा एवाहर को लागी चै एजुकेशनल क्वालिवेकेशन्त क्लास 10 पास सिम्पल विदाउट 45 परसेंट इन एग्रिकेट और 33 परसेंट इन इत सब्जेक्ट वनेरा निकलोष यही चै आमी आजगो दिनमा आमरो सांचाचाब लाई बिंती चराउंचांग आमरो निय जो चाड़ यह बनना चाड़ गर्योष 2010 सम्पूर्ण बाकी उमेद्वर हरुको लागी 10 पास विद 45 परसेंट एग्रिकेट और 32 परसेंट इन इत सब्जेक्ट चाहिंते हो तरह गोर्खार लाई क्लास 8 मत्र चाहिंते हो तेसरी नहीं यो जो ठूट देगो देला चै अलिक अलिकेट मांथी बड़ा आरा 2010 देखीले रा 2016 सम्पूर्ण बाकी गर्खार लाई सिंबल क्लास 10 मत्र चाहिंते हो अरुलाई 45 परसेंट 32 परसेंट इन इत सब्जेक्ट चाहिंते हो तेसको बाद मां 2016 मां आरा तो यो गर्खार लाई बायगो चूट बिल्कुलाई ख़तम ग यो गोष्णा गर्यो कि आब गोर्खा रेजिमेंट हर माच्चे आमरो गोर्खा केटा अरु यो आरु नाया कोले कुम अरो गड़ाली अरला आल्चों बाने रो तेस बगत नोएम्बर महिनामा कती तारिक दोजू करल पीके सर्मा अनी महिले 11 तारिक नोएम्बर गोतिल एसरी ने मीडिया संग बात गरेर धेले कुरा रू राखे गोतियों नोएम्बर 11 बारा तारिक महिले आमरो एस चत्रका दोजाना सांच धुरु नोंचन श्री मती सांधा चित्री और श्री राजु बिस्ट वासंग अपनी बात गरेको थिये अनि श्री मती सांधा छेत्री जिवले प्राइमिनिस्टर जिवले चित्टी लेखनु बयो तेसे रिने स्री राजु बिस्ट सांचत जिवले रक्षा मंत्री लाई चित्टी लेखनु बयो यो पत्र सांधा चित्री जिवले लेखनु बयो पत्र को पत्तिली पी चा मो यो आईले मीडिया ले दिन जू तेसे रिने और यह तीसरा पेजु एसमा सम्पुर्ण रुप मा हमिले बयान गरेको चोंग। तेसरीने यह सिल्चिलामा आमिले गोयरा जेनल लेटन जेनल एकेशिन इद्ध शेवा मेडल, छेना मेडल, विसिस्ट शेवा मेडल जो त्री सक्ति कोर को जेनल अफसर कमांडिंग हुनुँँच सुख्णामा वाँ संग बाद गरे वाँ 11 जियार को अफसर हुनुँँच और वाँ चे यह बिशाई मा बन्नक लागी उपएक्त ब्याक्ति आमिले ठानियो त्यो बेटगाट मा माले बन्नुबयो यह समस्या मिले ठाच आमिले गोर्खा युवा आर्को लागी गोर्खा केटा आर्को लागी क्लास्टेन सिम्पल पास उनुपर्श भने र उच्च अधिकारी अर्लाई बताई सेगे को चाऊं और योजे कंसिडरेशन मा चाऊं और येसको बारेमा आमि प्रोगेश गर्दे चाऊं भने र भन्नुबयो अनि त्येस बारेमा मैले दुबारा दस तारीको दिन वहांको क्लास्टेन सिम्पल पास 45% इन अग्रिकेट और 33% इन इच सब्जेक्ट येस बिशाइ मा दिसमर मैना मा भर्तिको प्रकिरिया बायो त्येस मा हरेक जगा मा गये गाउंगा गये र हमिले भर्तिको प्रकिरिया गर्यों त्येस मा 50-60 जणा केटारू भेला हुंते हो तरो यो 33% रो 45% इन गर्दा आट जाना 10 जाना मत्रै क्वालिफाइ हुंते हो